नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
हाल ही में Nagpur जिला योजना समिति के अंतर्गत प्राप्त धनराशि से उत्तरी Nagpur निर्वाचन क्षेत्र में एमएसईडीसीएल से संबंधित विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन ऊर्जा मंत्री एवं जिला संरक्षण मंत्री डॉक्टर नितिन राउत द्वारा वर्चुअल तरीके से किया गया। कुल दो करोड़ रुपए के विकास कार्यों में नए रोहित्रा की स्थापना, एरियल बेंच केबलिंग, स्थापित रोहित्र की क्षमता निर्माण, दुर्घटना संभावित क्षेत्रों में उच्च दबाव और निम्न दबाव लाइनों का स्थानांतरण और ओवरहेड लाइनों के जलमग्न होने के साथ साथ विशेष सामुदायिक घटक योजना के तहत लाभार्थियों को बिजली कनेक्शन प्रदान करने जैसी योजनाओं का समावेश है। इन विकास कार्यों से इन क्षेत्रों में बिजली उपभोक्ताओं को अधिक गुणवत्ता, उचित दबाव और निर्बाध बिजली आपूर्ति मिलेगी। ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने लोगों से कोरोना के प्रकोप को रोकने के लिए सभी आवश्यक सावधानी बरतने का आग्रह करते हुए कहा कि कोरोना महामारी के बावजूद विकास कार्यों का सिलसिला रुकने न पाए, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। जिला योजना समिति 2021-22 योजना के अंतर्गत उत्तर Nagpur विधानसभा क्षेत्र में ऊर्जा विभाग के विभिन्न विकास कार्यों को स्वीकृत किया गया है। इन कार्यों का भूमि पूजन रविवार को ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के हाथों किया गया। कलमेश्वर के समीप गोरी रोड पर तीन करोड़ रुपए की लागत के पुल निर्माण का भूमि पूजन पशुपालन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार के हाथों किया गया। इस पुल से सिलोरी, बोरगांव, तोंडाखेरी के ग्रामीणों के लिए यह सड़क अधिक सुविधाजनक बन जाएगी। नाबार्ड की सहायता से बनाए जा रहे इस पुल की चौड़ाई 30 मीटर और ऊंचाई 8 फीट होगी। बारिश के मौसम में होने वाली दुर्भाग्यपूर्ण घटनाओं अब लगाम लग जाएगी। इस आशय के विचार मंत्री सुनील केदार ने व्यक्त किए। उन्होंने सुझाव दिया कि लोक निर्माण विभाग को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि निर्माण कार्य में कोई गड़बड़ी न हो। उन्होंने यह भी कहा कि गोड़खैरी से सावनेर तक सड़क पर नेम प्लेट लगाई जाए। इसके बाद केदार ने पिलकापार तालाब का निरीक्षण किया। इस दौरान जिला परिषद के कार्यकारी अभियंता सियाम से उन्होंने तालाब की सिंचाई क्षमता, मत्स्य पालन के साथ साथ नहरों और सहायक नदियों की स्थिति के बारे में जानकारी ली। इस पानी का उपयोग करने का निर्देश मंत्री केदार ने किसानों को दिए। उन्होंने तालाब की सीमा बढ़ाने का सुझाव दिया ताकि मानसून के दौरान तालाब का पानी अधिक बह न जाए और बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न न हो। विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर्स कॉमर्स ने प्रतिवेदन देकर सरकार से विदर्भ में जनवरी 2022 के पहले सप्ताह से बिन मौसम बारिश व ओलावृष्टि के कारण किसानों को हुए आर्थिक नुकसान की भरपाई हेतु उन्हें आर्थिक पैकेज देने की मांग की। चेंबर्स के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश अग्रवाल मेहाडिया ने कहा, भारत में किसान और व्यापारी अर्थव्यवस्था के दो महत्वपूर्ण घटक हैं। गत दो वर्षों से कोरोना महामारी के कारण किसान व व्यापारी वर्ग को भारी आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
वर्तमान में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण महाराष्ट्र में शासन प्रशासन द्वारा प्रतिबंध लगाए गए हैं, तो दूसरी ओर 11 जनवरी से बिन मौसम बारिश व ओलावृष्टि के कारण इस मौसम की चना, गेहूं व अन्य खड़ी फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई है, जिसके कारण किसानों की मेहनत पूरी तरह बेकार हो गया है। किसानों का फसल उत्पादन खर्च भी वसूल नहीं हो पाएगा, जिससे किसान और आर्थिक संकट में गिर जाएंगे। चेंबर के सचिव राम अवतार तोतला ने कहा कि स्थानीय प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा बारिश से प्रभावित क्षेत्र का जायजा भी लिया गया है। बारिश और ओलावृष्टि से प्रभावित गांवों के किसानों को आर्थिक मदद की अत्यंत आवश्यकता हो गई है। गुजराती शिक्षण मंडल द्वारा संचालित श्रीमती उषाबेन चंद्रकांत ठाकर महिला महाविद्यालय में श्रीमती उषाबेन चंद्रकांत ठाकर की स्मृति दिन के उपलक्ष्य में आभासी मंच पर अंतर महाविद्यालयीन वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन ऑनलाइन माध्यम से किया गया। सर्वप्रथम कार्यक्रम का शुभारंभ माता सरस्वती एवं श्रीमती उषाबेन की प्रतिमा पर माल्यार्पण एवं द्वीप प्रज्वलित कर नमन किया गया। इसके पश्चात महाविद्यालय के director doctor R D Mehta ने कार्यक्रम की प्रस्तावना प्रस्तुत की। इस प्रतियोगिता का विषय था लड़कियों के विवाह की उम्र 21 वर्ष होनी चाहिए या नहीं। विभिन्न महाविद्यालयों से 22 विद्यार्थियों ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया। इस प्रतियोगिता के जजेस के रूप में डॉक्टर अमृता इंदुरकर, सहायक प्राध्यापिका, स्नातकोत्तर मराठी विभाग, राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज Nagpur विश्वविद्यालय, डॉक्टर सोनू जेसवानी और डॉक्टर मंजुश्री सरदेश पांडे, अंग्रेजी विभागाध्यक्ष, R S Mundle Dharampeth arts commerce and science college ने प्रतिभागियों के वक्तव्य का सूक्ष्मता से निरीक्षण कर विजेता प्रतिभागियों का चयन किया। महामेट्रो के रिज टू रूट पर स्थित गड्डी गोदाम मेट्रो स्टेशन परिसर में क्षेत्र के व्यवसायी और नागरिकों से वार्तालाप करने के उद्देश्य से मेट्रो संवाद का आयोजन किया गया। महामेट्रो के अधिकारियों ने इस रीच में शीघ्र ही मेट्रो सेवा प्रारंभ में व्यवसायियों ने मेट्रो स्टेशन का अवलोकन कर गड्डी गोदाम चौक जैसे व्यस्त क्षेत्र में अत्याधुनिक विश्वस्तरीय मेट्रो स्टेशन की इमारत का निर्माण करने के प्रति मेट्रो प्रशासन का आभार माना। संवाद के दौरान व्यापारियों का मंतव्य रहा कि क्षेत्र में मेट्रो के आने से यह क्षेत्र सर्वांगीण विकास के अध्याय से जुड़ गया है। मेट्रो के प्रारंभ होने से निश्चित ही व्यवसाय में इजाफा होगा और किफायती परिवहन सेवा उपलब्ध होने से समय, श्रम और धन में बचत होगी। मेट्रो संवाद के दौरान मेट्रो के वरिष्ठ अधिकारियों ने गड्डी गोदाम मेट्रो स्टेशन और कामठी मार्ग पर स्थित गुरुद्वारा के समीप निर्माणाधीन चार स्तरीय ब्रिज का कार्य शीघ्र पूर्ण होने तथा जनसेवा में बहाल होने की जानकारी दी। मेट्रो रेल परियोजना और चार स्तरीय ब्रिज के निर्माण के दौरान क्षेत्र के व्यवसायी और नागरिकों द्वारा दिए जा रहे सहयोग के प्रति आभार व्यक्त किया। परिसर के व्यवसायियों ने शुभारंभ के दौरान हर संभव सहयोग करने का उल्लेख किया।
हिवरी नगर श्याम सखी मंडल की ओर से सुनीता अग्रवाल के निवास परिसर में सुंदरकांड व हल्दी कुमकुम कार्यक्रम का बहुत ही हर्षोल्लास से मनाया गया। इस अवसर पर सभी महिलाओं ने एक दूसरे को कुमकुम लगाकर सदिच्छा शुभकामनाएं दी व सुंदरकांड के साथ ही भक्ति गीतों का आनंद लिया। कार्यक्रम के सफलतार्थ गीता शर्मा, सुनीता अग्रवाल, संगीता अग्रवाल, दीपिका अग्रवाल, राधा अग्रवाल, शारदा अग्रवाल, उर्मिला खंडेलवाल, रीना अग्रवाल, मंजू अग्रवाल, संगीता खंडेलवाल, स्मृति गुप्ता, सोनम गोयल, शोभा जाजोदिया, रमा गुप्ता, नीलम अग्रवाल वन्य सखियों ने प्रयास किया। श्री दिगंबर जैन युवक मंडल सैतवाल Nagpur के पैंतीसवें स्थापना दिवस पर श्री पार्श्व प्रभु दिगंबर जैन से तवाल मंदिर शहीद चौक इतवारी Nagpur में मंडल के अध्यक्ष, कार्यवाह एवं कार्यकारिणी सदस्यों ने भगवान महावीर स्वामी के वेदी पर अभिषेक और शांतिधारा की स्थापना दिवस पर मकर संक्रांति के अवसर पर कोरोना काल की तीसरी लहर की जल्द समाप्ति हो व आने वाले समय में जन कल्याण के कार्य हो, सारे विश्व में सुख शांति बनी रहे, यही कामना के साथ ही आने वाले दिनों में अनेक प्रकार के सेवा कार्य शुरू करने का प्रण लिया। इस अवसर पर महिला शाखा की कार्यकारिणी पदाधिकारी जयश्री भुसारी, मनीषा सावलकर, मेघा भागवतकर, संध्या काले उपस्थित थी। मंडल के अध्यक्ष विनय सावलकर ने मंडल के कार्य को समाज के हर तबके तक पहुंचाने का विश्वास दिलाते हुए ही समस्त कार्यकारिणी प्रतिनिधि, हितैषी और शुभचिंतकों को स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी। पिंक कर्व्स की ओर से महिलाओं और बच्चों के लिए वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। मेंटर काजल गाजरानी ने बताया कि इसमें बच्चों और महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आत्मसम्मान व संस्कार, शादी के लिए किए गए खर्च फिजूल या उपयोगी, कौन बच्चों को समझाता है पालकगण या दोस्त, इन विषय पर परिचर्चा की गई। विजेता के रूप में कशिश रेतवानी ने प्रथम और कृष्णा धमेचा व मनन शंभुवानी ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया और महिलाओं में दिव्या गाजरानी, विनीता चैनानी, वर्षा रेवतानी, रिद्धि जेठानी ने सफलता प्राप्त की। निशा चावला ने मंच संचालन करते हुए कहा कि हमारे हिंदू धर्म का ग्रंथ रामायण संस्कारों पर आधारित है, जिसमें संस्कारों की शिक्षा को उच्चतम महत्व दिया और महाभारत आत्मसम्मान पर आधारित है, जिसमें कृष्ण ने अर्जुन को आत्मसम्मान और पद प्रदर्शित करने के लिए गीता का ज्ञान दिया है। आज भी मानव के मन में आत्मसम्मान और संस्कार के बीच प्रतिस्पर्धा चलती रहती है। काजल गाजरानी ने आभार प्रदर्शन किया। Chamber of association of Maharashtra industry and trade cabinet के अध्यक्ष डॉक्टर दीपेन अग्रवाल ने कहा है कि हाल ही में कैबिनेट के द्वारा हर प्रतिष्ठान के लिए मराठी में साइन बोर्ड लिखना अनिवार्य करने के निर्णय के प्रति राज्य के व्यापारिक समुदाय का तीव्र विरोध है। विशेष रूप से इस असंवैधानिक निर्णय को लागू करने के लिए सत्तापक्ष के कुछ नेताओं द्वारा व्यापारियों को धमकाने से व्यापारियों में भारी रोष है। इस संबंध में कैबिनेट के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, श्रम मंत्री हसन मुशरीफ, श्रम राज्य मंत्री बच्चू कड़ू और प्रमुख सचिव श्रम विनीता वेद सिंगल को भेजे गए ज्ञापन में 12 जनवरी 2022 के कैबिनेट के फैसले का तीखा विरोध किया है।
जिसके द्वारा यह निर्णय लिया गया था कि सभी दुकानों के साइन बोर्ड अनिवार्य रूप से मराठी भाषा में होने चाहिए। मराठी लिपि अन्य भाषा के बीच सबसे बड़े फॉन्ट आकार में शीर्ष पर होनी चाहिए। साथ ही इसे राज्य भर की सभी दुकानों और प्रतिष्ठानों पर लागू करने का निर्णय लिया गया, जिसमें 10 से कम व्यक्तियों को रोजगार देने वाली दुकानें भी शामिल थी। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय सुबह शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स, आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। Nagpur जिले में कोरोना के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। वहीं बाजार में बिना मास्क वाले लोगों की भीड़ कम नहीं हो रही है। इसलिए चाहे वह मॉल हो, दुकान हो या फेरी वाला हो, उनके पास आने वाले हर ग्राहक के चेहरे पर मास्क होना चाहिए, अन्यथा दोनों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यह बात Nagpur जिले के पालकमंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने शनिवार को जिले की कोरोना स्थिति पर बुलाई गई समीक्षा बैठक में कही। उन्होंने कहा कि अब से पुलिस बाजार में बिना मास्क घूमने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। ग्रामीण Nagpur के अपने दौरे के बाद पालकमंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कोविड प्रबंधन पर टास्क फोर्स के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के शुरुआत में उन्होंने कहा कि प्रतिदिन 2000 पॉजिटिव मरीजों की संख्या चिंताजनक है। बैठक में विभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, Nagpur पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार, कलेक्टर आर विमला, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, जिला पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विजय मगर, यातायात उपायुक्त सारंग आव्हाड, जिला सर्जन डॉक्टर माधुरी थोरात, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर और टास्क फोर्स के सभी सदस्य उपस्थित थे। प्रभाग एक नारा दहन घाट का पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की एक करोड़ बारह लाख रुपए की निधि से नारा घाट का सौंदर्यीकरण कार्य का भूमि पूजन हुआ। इस कार्यक्रम में सर्वप्रथम संत साई लच्छुराम व संत दामोदर के द्वारा पूजा अर्चना की गई। मुख्य रूप से पूर्व विधायक मिलिंद माने व मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी, नगर सेवक वीरेंद्र कुकरेजा, महेंद्र धनविजय, सुषमा चौधरी, प्रमीला मथरानी, दादा घनश्याम कुकरेजा, डॉक्टर विकी रघुवानी, राजेश बटवानी, दादा वादनदास तलरेजा, बलिराम सहजरामानी, विजय कुमार केवल रामानी की मौजूदगी रही। इस कार्यक्रम में पूर्व विधायक मिलिंद माने ने कहा कि पूरे Nagpur शहर में यह एक ऐसा प्रभाग है जिसमें चारों नगर सेवकों ने लगभग 400 करोड़ रुपए का कार्य किया है। पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष कुकरेजा ने अपने संबोधन में कहा कि पूरे प्रभाग में विकास का काम जनता के सहयोग के कारण ही संभव हो पाया है। कुकरेजा ने बताया कि जब हम नगर सेवक चुनकर आए थे, इसके पहले नाराघाट की खस्ता और गंभीर हालत थी। नाराघाट में मेन गेट, पानी की व्यवस्था, हाई मास्ट लाइट लगाई गई। इस कार्य में संत लच्छुराम व जय सखी बाबा दरबार और सचदेव परिवार का भी बड़ा सहयोग रहा। Nagpur जिले के लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पर पेंच के घने जंगलों में बसा अति दुर्गम आदिवासी गांव किरंगी सर्रा में समर्पण सेवा समिति के अध्यक्ष पूर्व विधायक गिरीश व्यास के मार्गदर्शन में कंबल, तिलगुड़ तथा जीवनावश्यक वस्तुएं वितरित कर मकर संक्रांति का उत्सव संस्था के सदस्यों द्वारा गांव में जाकर मनाया गया। किरंगी सर्रा गांव पेंच के घने जंगलों में बसा आदिवासी बहुल गांव है, जहां पर ना तो किसी भी कंपनी का मोबाइल नेटवर्क है तथा जाने के लिए कई किलोमीटर तक कच्चे रास्तों से होते हुए जाना पड़ता है। ऐसे अत्यंत दुर्गम आदिवासी गांव में समर्पण सेवा समिति के सदस्यों ने Nagpur से वहां जाकर गांव में रहने वाले 75 परिवारों को कंबल, तिलगुड़, नमकीन, मिठाइयां तथा गर्भवती महिलाओं के लिए देसी गाय का घी, पैरों के मोजे, बालक बालिकाओं के लिए बिस्किट्स, चॉकलेट्स, फल आदि जीवनावश्यक वस्तुएं वितरित कर मकर संक्रांति का उत्सव बड़ी सादगी के साथ मनाया। समर्पण सेवा समिति के सदस्यों के Nagpur से प्रस्थान करने के पूर्व में भाजपा Nagpur शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके ने सदस्यों के वाहनों को पंडित बचराज व्यास चौक स्थित संस्था के कार्यकाल से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल ने मकर संक्रांति पर बड़े ही अनूठे अंदाज में ऑनलाइन सेलिब्रेशन आयोजित किया। सभी कक्षाओं के विद्यार्थियों ने रंग बिरंगी पतंगें बनाई, उस पर सकारात्मक संदेश भी अंकित किए। कुछ विद्यार्थियों ने ड्राइंग व पेंटिंग बनाई। अधिकतर मामलों में अखबार को ही विद्यार्थियों ने पतंग बनाने हेतु इस्तेमाल किया। प्लास्टिक पतंग के बहिष्कार की शपथ भी ली। इस तरह नायलॉन मांझा का भी बहिष्कार किया। अपने संदेश में विद्यार्थियों ने पूरे समाज से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए संक्रांति मनाने की अपील की। पतंग उत्सव मनाए, किंतु निरीह पशु पक्षियों पर अत्याचार न करे। कुछ पतंगों पर कोविड संदेश भी अंकित थे। नो मास्क नो पतंगोत्सव, पर्यावरण की रक्षा करो, पेड़ मत काटो, पेयजल की बर्बादी रोको, शांति बनाए रखे, ये पतंग नहीं शांति संदेश है। इस प्रकार के सकारात्मक संदेश लिखे गए। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने वीडियो संदेश के द्वारा सभी विद्यार्थियों एवं पालक को ओनम, पोंगल, संक्रांत एवं बिहू की शुभकामनाएं दी। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सहभागी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया।
सिंधी सोशल फोरम व पूज्य समाधा आश्रम के संयुक्त तत्वाधान में प्रकाशित विवाह योग्य शिक्षित युवक युवतियों की परिचय पुस्तिका का विमोचन समारोह Nagpur स्थित पूज्य समाधा आश्रम के सभागार में संपन्न हुआ। सर्वप्रथम इष्टदेव झूलेलाल स्वामी शिव भजन महाराज व स्वामी नारायण भजन महाराज के चित्रों पर पुष्प अर्पित कर मुख्य अतिथियों एवं सभी पदाधिकारियों द्वारा ज्योति प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि बाबा सन्मुखदास उदासी, समाजसेवी प्रसिद्ध अधिवक्ता रमेश गोपलानी, समाधा सेवा मंडल के अध्यक्ष दर्शनलाल कुकरेजा, परिचय पुस्तिका के संयोजक व सिंधी सोशल फोरम के अध्यक्ष मोहन मंजानी, संयोजक द्वय पीटी दारा एवं चंद्रलाल टेकचंदानी मंच पर उपस्थित थे। स्वागत की श्रृंखला में बाबा सन्मुखदास उदासी, रमेश लाल गोपलानी, नारायण आहूजा, गोवर्धन दास कोडवानी, मोहन चावला का स्वागत फतनलाल गोपचंदानी, मोहन सचदेव, इंदर रुघानी, पंजुराम विरवानी, परमानंद विधानी, अर्जुन जग्यासी, शंकर मनचंदिया, ईश्वर कुकरेजा, सुरेश आहूजा, वासुदेव हिरानी ने किया। मुख्य अतिथियों व दोनों संस्थाओं के पदाधिकारियों द्वारा परिचय पुस्तिका 2021 का विमोचन हर्षध्वनि के साथ किया गया। पूज्य समाधा आश्रम की गतिविधियों की जानकारी चंद्रलाल टेकचंदानी ने दी एवं सिंधी सोशल फोरम के सामाजिक कार्यों का विवरण अध्यक्ष मोहन मंजानी द्वारा किया गया। कामठी के प्रभाग दो में महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस के महासचिव मोहम्मद इरशाद शेख के जनसंपर्क कार्यालय का उद्घाटन महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री सुनील केदार के हस्ते किया गया। इस अवसर पर कामठी मौदा विधानसभा क्षेत्र के कांग्रेस नेता व Nagpur जिला परिषद के पूर्व अध्यक्ष सुरेश भोयर, नगर परिषद कामठी के पूर्व अध्यक्ष शकूर नागानी प्रमुखता से उपस्थित थे। उद्घाटन के पश्चात मंत्री महोदय के हाथों कोरोना काल में आम जनता की मदद के लिए आगे आने वाले लोगों को कोरोना वॉरियर्स सर्टिफिकेट देकर सत्कार किया गया, जिनमें हाजी मोहम्मद अरशद, पूर्व नगर सेवक जिन्होंने 2000 से ज्यादा कोरोना से निधन होने वालों का अंतिम संस्कार किया, और कर्रार हैदर जिन्होंने ऑक्सीजन सिलेंडर के माध्यम से मरीजों की जान बचाई, व सिद्धांत शिरपुरकर जिन्होंने अपनी संस्था की ओर से अनाज किट का भारी संख्या में वितरण किया। इन सभी को सम्मानित किया गया। इसी प्रकार प्रभाग दो के नागरिकों को ई श्रम कार्ड का वितरण किया गया। मोहम्मद इरशाद शेख द्वारा मुफ्त में ई श्रम कार्ड बनाए जा रहे हैं। यह जानकारी मंत्री महोदय ने इरशाद शेख की सराहना की, साथ ही हर छोटी बड़ी समस्या को हल करने के प्रयास का आश्वासन दिया। स्फूर्ति योजना के अंतर्गत जरी क्लस्टर खापरखेड़ा Nagpur में तीन दिवसीय पचहत्तरवां आजादी अमृत महोत्सव Vidarbha handicraft artisans welfare association द्वारा आयोजित किया गया। यह उमंग उड़ान आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत देश भर में भारतवासियों की जनभागीदारी से होने वाला महाअभियान है, जिसमें देश की 50 से भी ज्यादा जगहों पर आजादी अमृत महोत्सव मनाया गया, जिसमें मुख्य रूप से पतंगबाजी, रंगोली प्रतियोगिता और अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रमों का समावेश है। कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य अतिथि अरुणा शिंदे सभापति पंचायत समिति सावनेर के करकमलों द्वारा द्वीप प्रज्वलित करके संपन्न हुआ।
इस अवसर पर प्रकाश खापरे, नीलिमा उइके, जिला परिषद सदस्य रघुजी तिवारी, पंचायत समिति सदस्य पवन दुर्वे, सरपंच, ग्राम पंचायत पोटा, विश्वजीत सिंह, उप सरपंच वार्ड टू, खापरखेड़ा आरती सावरकर, सिद्धार्थ मानेराव, रंजना कामले, ग्राम पंचायत सदस्य जफर अहमद सहसचिव, Vidarbha handicraft artisans welfare association CD Preeti Pethe, designer Vaibhavi Kamble, Razzaq Shaikh, Prabha Deharkar, Sunita Wasnik, Saiba Shaikh संस्था के सदस्य और हस्तशिल्प महिला कारागिर उपस्थित थे। हस्तशिल्प महिला कारागिरों ने लेझिम के साथ अतिथियों का स्वागत किया और विभिन्न कार्यक्रम जैसे फुगड़ी नृत्य, पोवाड़ा, लावनी नृत्य आदि प्रकार के कार्यक्रम बड़े ही हर्षोल्लास के साथ प्रस्तुत किए। रामटेक मुख्य रूप से आदिवासी बहुल तहसील है और यहाँ विकास कार्य कोविड महामारी के दौरान बाधित था। यह बताते हुए राज्य के पशुपालन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने कहा कि वे अब विकास की नदी को गति देने के लिए कृत संकल्प है। उन्होंने यह भी कहा कि पशुपालन विभाग की योजना के तहत डेयरी व्यवसाय को पूरक व्यवसाय के रूप में किसानों को दिया जाएगा। नगर धन भंडार बोर्डी जिला परिषद क्षेत्र में जिला पंचायत की ओर से चार करोड़ आठ लाख पचास हजार रुपए के कार्यों का भूमि पूजन केदार ने किया। इस अवसर पर वे भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे, पूर्व मंत्री राजेंद्र मुलक, रामटेक पंचायत समिति अध्यक्ष कला ठाकरे, पार्श्वनी अध्यक्ष मीना कवले, जिला परिषद सदस्य दुधराम सवालाखे, पंचायत समिति सदस्य अश्विनी हिरनवार और नगरधन सरपंच प्रशांत कामड़ी उपस्थित थे। केदार ने कहा कि सरकारी योजनाएं गरीबों के घर तक पहुंच सके, इसके लिए अधिकारी व पदाधिकारी प्रयास करें। जिन लोगों को राशन कार्ड होने के बावजूद राशन नहीं मिला है, उनके लिए प्रस्ताव तैयार किया जाए। इस पर सरकार और न्यायालय द्वारा कार्रवाई की जाएगी। चूंकि यह आदिवासी बहुल तालुका है, इसलिए उन्होंने आदिवासी विकास योजना को लागू करने के निर्देश दिए। प्रस्तावित Nagpur मुंबई बुलेट ट्रेन की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट मार्च के अंत तक प्रस्तुत किए जाने की संभावना है। प्रस्तावित बुलेट ट्रेन 741 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। खापरी, Nagpur, वर्धा, पुलगांव, कारंजा लाड़, मालेगांव, मेहकर, जालना, औरंगाबाद, शिरडी, नासिक, इगतपुरी और शाहपुर में इस ट्रेन की स्टॉपेज होंगी। सूत्रों के अनुसार इस प्रकल्प का हवाई सर्वेक्षण, सवारी सर्वेक्षण, पर्यावरण प्रभाव सर्वेक्षण और सामाजिक प्रभाव सर्वेक्षण किया गया है। बुलेट ट्रेन 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। इस प्रकार Nagpur और मुंबई के बीच की यात्रा का समय हवाई यात्रा से कुछ ही मिनट ज्यादा होगा। रिपोर्ट को अंतिम मंजूरी के लिए रेल मंत्रालय को सौंपे जाने की संभावना है। इस प्रोजेक्ट के क्रियान्वयन से हाई स्पीड बुलेट ट्रेन के जरिए मुंबई शहर अहमदाबाद और Nagpur से जुड़ जाएगी।
ट्रैफिक पुलिस ने मोटार वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 3070 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख बारह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इस तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 1600 रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत पांच मामलों में बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे अठारह सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।